नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। अग्निवीर भर्ती के लिए पहले दिन इतने अभ्यर्थियों ने लगाई दौड़। नाराज डीएम ने तीन शिक्षकों का काटा वेतन। Bihar बोर्ड ने दिया परीक्षा के रजिस्ट्रेशन के लिए एक और मौका। जाने क्यों लाखों विद्यार्थी बीपीएससी का फॉर्म भरने से रह जाएंगे वंचित। बांग्लादेश दौरे पर नहीं जाएंगे केएल राहुल। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बोधगया में इंटरनेशनल त्रिपिटक चैटिंग समारोह की शुरुआत। आज यानी 2 दिसंबर को बोधगया में इंटरनेशनल त्रिपिटक चैटिंग समारोह की शुरुआत की गई है तथा इस समारोह का उद्घाटन भारत के पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार इस समारोह में 10 देशों के 4000 से ज्यादा श्रद्धालु शामिल हुए हैं। बताते चले कि बोधगया में होने वाले इस कार्यक्रम में Bihar के राज्यपाल फागू चौहान भी शामिल होने वाले थे, लेकिन किन्हीं कारणों की वजह से वह शामिल नहीं हो सके। Bihar बोर्ड ने दिया परीक्षा के रजिस्ट्रेशन के लिए एक और मौका। वैसे स्टूडेंट्स जो अभी तक ग्यारहवीं में एडमिशन लेने के लिए रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं, यह खबर उनके लिए है। बता दें कि Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा ग्यारहवीं में एडमिशन लेने वाले नए स्टूडेंट्स के लिए रजिस्ट्रेशन की तिथि बढ़ा दी गई है। ऐसे स्टूडेंट्स अब 15 दिसंबर तक अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले रजिस्ट्रेशन की अंतिम तारीख 30 नवंबर निर्धारित की गई थी, जिसे समिति के द्वारा बढ़ाकर 15 दिसंबर तक कर दिया गया है। इसके साथ ही बोर्ड ने कहा है कि रजिस्ट्रेशन करने के दौरान किसी भी प्रकार की चूक नहीं होनी चाहिए और बाद में किसी भी तरह के संशोधन व परिवर्तन की स्वीकृति नहीं दी जाएगी। नवंबर में Bihar की बेरोजगारी दर करीब तीन फीसदी बढ़ी। Centre for monitoring Indian economy के तहत ताजा आंकड़ों के अनुसार Bihar राज्य में अक्टूबर महीने की तुलना में नवंबर महीने में बेरोजगारी दर की बढ़ोतरी हुई है। बता दें कि अक्टूबर की बेरोजगारी दर Bihar में 14.5% थी, तो वहीं नवंबर में इसमें 3% की बढ़ोतरी देखी गई है, जिसके बाद Bihar में बेरोजगारी दर 17.3% हो गई है। बढ़ती बेरोजगारी को देखते हुए एएन सदस्यों के पूर्व निदेशक डीएम दिवाकर सिंह के द्वारा बताया गया है कि बढ़ती बेरोजगारी का मुख्य कारण यही है कि आर्थिक गतिविधियां शीतल हो गई है। वहीं अगर Bihar राज्य के पड़ोसी राज्यों में बेरोजगारी दर की बात करें तो झारखंड में 14.3%, उत्तर प्रदेश में 4.1% और पश्चिम बंगाल में 5.4% दर्ज की गई है। मुख्यमंत्री nitish kumar ने कृति राज सिंह को दी बधाई। जूनियर कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप की वेट लिफ्टिंग स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली Bihar के खिलाड़ी कृति राज सिंह को Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar के द्वारा बधाई दी गई है। बता दें कि nitish kumar ने उन्हें बधाई देते हुए कहा कि वेट लिफ्टिंग के प्रति कृति राज सिंह के जुनून और दृढ़ संकल्प ने आज उन्हें इस मुकाम पर पहुंचाया है और वह वेट लिफ्टिंग स्पर्धा में छह स्वर्ण पदक जीती हैं। इसके लिए मैं उन्हें बधाई देता हूं। उनके इस चीज से पूरा देश गौरवान्वित है। वह निरंतर प्रगति के शीर्ष पर पहुंचे और राज्य एवं देश का नाम रोशन करे, ऐसी मेरी कामना है।
नाराज डीएम ने तीन शिक्षकों का काटा वेतन। बीते दिन गुरुवार को जिला अधिकारी नवीन कुमार ने Bihar के मुंगेर जिले के मध्य विद्यालय बेनगिल उर्दू प्राथमिक विद्यालय चक हासिम उच्च माध्यमिक विद्यालय श्रीमतपुर का निरीक्षण किया। इस निरीक्षण के दौरान जब डीएम ने स्कूलों के बच्चों से सवाल किया कि वह किस देश में रहते हैं, किस राज्य में रहते हैं, उनके जिले का नाम क्या है, तो बच्चों ने ऐसा जवाब दिया जिससे शिक्षकों की पोल खुलती नजर आई। बता दें कि उन्होंने भारत को राजधानी और जिला को मुफस्सिल बताया है, तो वहीं Bihar को देश बताया। इसके साथ ही वहां मौजूद शिक्षकों से बच्चों के सवाल का जवाब भी नहीं दिया गया, जिसके बाद डीएम ने तीन शिक्षकों के 10 दिन के वेतन काटने के निर्देश दे दिए हैं और कहा कि अगर इनमें सुधार नहीं आता है तो इनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। अग्निवीर भर्ती के लिए पहले दिन इतने अभ्यर्थियों ने लगाई दौड़। बीते दिन से सेना की अग्निवीर भर्ती की प्रक्रिया की शुरुआत कर दी गई है, जो कि 14 December तक चलेगी। बता दें कि पहले दिन गोपालगंज के अभ्यर्थियों ने भाग लिया, जिसमें उनकी संख्या 2800 रही। जानकारी के लिए बता दें कि इसमें करीब 4000 युवकों के द्वारा ऑनलाइन आवेदन किया गया था, जिसमें से केवल 2800 अभ्यर्थियों ने ही दौड़ लगाया। वहीं इन 2800 अभ्यर्थियों में से केवल 320 अभ्यर्थियों को चयनित किया गया है। इन चयनित अभ्यर्थियों को अब आगे की जांच प्रक्रिया के लिए भेजा जाएगा। वहीं अगर आज की बात करें तो आज वैशाली और गोपालगंज के बच्चे दौड़ में भाग लेने के लिए पटना के दानापुर पहुंचे हैं। वहीं कल यानी कि 3 December को सीमांचल के अभ्यर्थी दौड़ में भाग लेंगे। नेहा सिंह राठौर ने खेसारी लाल यादव पर लगाया आरोप। कुछ दिनों से भोजपुरी फिल्म स्टार खेसारी लाल यादव काफी चर्चा में बने हुए हैं। बता दें कि उन्होंने कुछ दिन पहले अपने इंस्टाग्राम पर एक वीडियो शेयर किया था, जिसमें वह कहते दिख रहे थे कि अगर लोग उनकी बेटी को टारगेट करते हैं तो वह भोजपुरी इंडस्ट्री छोड़ देंगे। इसे ही लेकर भोजपुरी लोक गायिका नेहा सिंह राठौर ने उन पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि आप कहते हैं कि मैं पिता हूं और आपकी बेटी के लिए गंदे गीत गाए जा रहे हैं, उसकी शुरुआत भी आपने ही की थी। जब पिता बन चुके हैं तो आपके अंदर थोड़ी गंभीरता आनी चाहिए कि अब आपकी बिटिया बड़ी हो चुकी है, वह आपको मंच पर देखती होगी कि उसके पिता कैसे गंदे गानों पर नाचते हैं, लड़कियों का नाम लेकर नाचते हैं, तो वह आपके बारे में क्या सोचती होगी, उसके मन में पिता की क्या छवि बनती होगी कि मेरे पिता एक अश्लील टाइप का गायक है, गंदी गंदी हरकतें करता है। सीधी सी बात है, मैं तो यही कहना चाहूंगी कि जो आपने बोया है आपको वही काटने को मिलेगा। और अगर मुझे लोग कुछ कहते हैं तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि मैं सच को सच और झूठ को झूठ ही बोलूंगी। आईएएस दीपक आनंद के खिलाफ कार्रवाई। आय से अधिक संपत्ति मामले को लेकर आईएएस अफसर दीपक आनंद के खिलाफ यूपीएससी की सहमति मिलने के बाद Bihar सरकार के द्वारा उन पर कार्रवाई की गई है। बता दें कि संघ लोक सेवा आयोग से परामर्श के बाद दीपक आनंद पर एक वर्ष की अवधि के लिए उनके वेतन में एक स्तर तक कटौती का दंड आरोपित किया गया है। जानकारी के लिए बता दें कि आईएएस दीपक आनंद Bihar के कला संस्कृति विभाग के अपर सचिव है, जिन पर आय से अधिक संपत्ति के मामले दर्ज किए गए थे।
जाने क्यों लाखों विद्यार्थी बीपीएससी का फॉर्म भरने से रह जाएंगे वंचित। बीपीएससी अड़सठवीं की प्रारंभिक परीक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो गई है, जो कि 20 दिसंबर तक चलेगी। आपको बता दें कि इसके लिए आवेदन वही अभ्यर्थी कर सकते हैं जो स्नातक पास हो, लेकिन अभी भी कई यूनिवर्सिटी ऐसे हैं जिन्होंने स्नातक तृतीय वर्ष की परीक्षा नहीं ली है, तो वहीं कई विवि में छात्र रिजल्ट का इंतजार कर रहे हैं। ऐसे छात्र जिन्हें स्नातक का रिजल्ट नहीं मिल पाया है या यूनिवर्सिटी के द्वारा एग्जाम नहीं लिया गया है, वे इसके लिए आवेदन करने से वंचित रह जाएंगे। जानकारी के लिए बता दें कि राज्य में तकनीकी विश्वविद्यालय का सत्र विलंब चल रहा है, जिस वजह से वैसे छात्र जो मेडिकल इंजीनियरिंग में पढ़ाई करते हैं लेकिन सिविल सेवा की परीक्षा में बैठना चाहते हैं, वो इससे वंचित रह जाएंगे। इनमें से सबसे बदतर स्थिति अगर किसी विश्वविद्यालय की है तो वह मगध विश्वविद्यालय है। शराबबंदी को लेकर प्रशांत किशोर ने nitish kumar पर कसा तंज। जन सुराज पदयात्रा पर निकले चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने शराबबंदी को लेकर एक बार फिर से nitish kumar पर तंज कसा है। प्रशांत किशोर ने nitish kumar के शराबबंदी को अमेजन फ्लिपकार्ट मॉडल बताया है। प्रशांत किशोर ने कहा है कि जिस तरह अमेजन और फ्लिपकार्ट पर फोन के जरिए सामान खरीद रहे हैं, उसी तरह Bihar में CM Nitish ने शराब की दुकानें बंद कर होम डिलीवरी चालू कर दी है। लोग घर बैठे दारू मंगवा रहे हैं। प्रशांत किशोर ने तंज कसते हुए कहा कि नीतीश बाबू कहने लगे हम भी इंजीनियर हैं, ये अमेरिका के आदमी अमेजन बना रहे हैं, हम भी Bihar में होम डिलीवरी का नया सिस्टम बनाते हैं। शराब की दुकान बंद करो और होम डिलीवरी चालू करो। एमसीडी चुनाव में जेडीयू ने 22 सीटों पर उतारे उम्मीदवार। दिल्ली की राजनीति में जेडीयू लगातार अपने पांव पसारने की कोशिश कर रही है। इसी को लेकर दिल्ली में होने वाले एमसीडी चुनाव में जेडीयू की ओर से 22 उम्मीदवारों को मैदान में उतारा गया है। बता दें कि यह चुनाव 4 दिसंबर को किया जाएगा। बताते चले कि इससे पहले भी जेडीयू के द्वारा विधानसभा चुनाव को लड़ा गया था, लेकिन उन्हें कोई सफलता नहीं मिल पाई थी। इसलिए अब Bihar के मुख्यमंत्री nitish kumar एमसीडी के माध्यम से दिल्ली की राजनीति में उतरने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं इस चुनाव को लेकर दिल्ली के प्रभारी मंत्री संजय झा, सांसद चंदेश्वर सिंह चंद्रवंशी सहित कई नेताओं के द्वारा प्रचार प्रसार किया जा रहा है। जानकारी के लिए बता दें कि दिल्ली में अढ़ाई सौ सीटों पर चुनाव हो रहा है। संजय जायसवाल ने नीतीश तेजस्वी पर लगाया आरोप। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल ने आचार संहिता के उल्लंघन को लेकर nitish kumar और तेजस्वी यादव पर आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि राज्य में आचार संहिता लागू है, लेकिन इसी दौरान Bihar के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री के द्वारा कई उद्घाटन शिलान्यास किए जा रहे हैं। उनके द्वारा खुल्लम खुल्ला आचार संहिता का उल्लंघन किया जा रहा है। इसके साथ ही संजय जायसवाल ने कहा कि नीतीश तेजस्वी और उनसे संबंधित अधिकारियों पर आचार संहिता के उल्लंघन करने के लिए कार्रवाई की जानी चाहिए। प्रशांत किशोर ने राज्य के नेताओं पर कसा तंज। राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने अपनी जनसुराज यात्रा के दौरान लोगों को संबोधित करते हुए Bihar के विकास की रूपरेखा को देखते हुए राज्य के नेताओं का नाम लिए बिना उन पर तंज कसा है। उन्होंने कहा है कि राज्य की गरीबी दूर करने की शक्ति यहाँ के लोगों में है, न कि किसी नेताओं के अंदर जो यह कर रहे हैं कि मैं गरीबी दूर कर दूंगा। तो अगर राज्य का एक तिहाई किसान सब्जी उगाने लगे तो पूरे देश की सब्जी आपूर्ति की जा सकती है, लेकिन Bihar कभी बालू और लालू से आगे बढ़ा ही नहीं और मैं तीसरा नाम नहीं लेना चाहता। Bihar के लोगों का यही मानना है कि जो नेता कुर्ता गंजी पहन लेता है वही नेता जमीनी नेता है। बांग्लादेश दौरे पर नहीं जाएंगे केएल राहुल। चार December को भारत और बांग्लादेश के बीच सीरीज की शुरुआत हो रही है, लेकिन इस दौरे से शुरू होने से पहले यह खबर सामने आई है कि इस दौरे पर भारतीय टीम के उप कप्तान केएल राहुल नहीं जाएंगे। मिली, मिली जानकारी के अनुसार केएल राहुल के द्वारा बीसीसीआई से छुट्टी मांगी गई थी, जिस पर बीसीसीआई के द्वारा मोहर लगा दिया गया है। अगर रिपोर्ट्स की माने तो केएल राहुल ने ये छुट्टी इसलिए मांगी है क्योंकि वे अपनी गर्लफ्रेंड अथिया शेट्टी के साथ शादी करना चाहते हैं। बता दें कि केएल राहुल और अथिया शेट्टी जनवरी के पहले हफ्ते में शादी कर सकते हैं। हालांकि अभी तक तारीख का ऐलान नहीं किया गया है और न ही इस बात की जानकारी है कि केएल राहुल ने बीसीसीआई से कब तक या कितने समय तक छुट्टी मांगी है। बताते चले कि बांग्लादेश के दौरे पर टीम इंडिया को बांग्लादेश के खिलाफ तीन मैच की वनडे सीरीज खेलनी है और तीन मैच की टी ट्वेंटी सीरीज खेलनी है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर में है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां शुक्रवार को पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विकास कुशवाहा, नुन्नू गोलू कुमार, रविशंकर, मृत्युंजय कुमार, कुश कुमार यादव, रामानुज राय, उमेश ऋषिदेव, अनवर करीम खान, कुलदीप कुमार, सिफोन कुमार, सबाना कौसेर, मुतुर रंगीला, सलीम, रौनक, रोहित राज। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार बांग्लादेश दौरे पर केएल राहुल के न रहने से टीम इंडिया को कितना नुकसान होगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।